हाय गाइस, मेरा नाम है Kalpesh Garg और अपने इस वीडियो में आप सभी का मैं वेलकम करता हूं। दोस्तों, कल के वीडियो में हमने देखा था कि YouTube के वीडियो कैसे बनाए जाते हैं। वहां पर मैंने आपको मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्ड करने की जानकारी दी और लैपटॉप और कंप्यूटर की स्क्रीन रिकॉर्ड करने की भी जानकारी दी। आज इस वीडियो में हम एक कदम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको मोबाइल पर एक वीडियो रिकॉर्ड करके बताऊंगा और उसको एडिट करके भी बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक देखते जाइए। वीडियो शुरू करने से पहले एक खास निवेदन कि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले समय के मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अपने मोबाइल में ये screen recorder आपने इंस्टॉल कर लिया है तो ऐसा app आपको दिखाई दे रहा होगा। सिंपली आप इसके ऊपर क्लिक करें। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए आपको लेफ़्ट साइड में ये जो दिखाई दे रहा है, तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपको जो दो लाइनें दिखाई रही है वहाँ पे आपको एक लाल डॉट दिखाई देगा। आप उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए और आप उसके बाद मोबाइल में जो भी सारी चीज़ें करेंगे वो रिकॉर्ड हो जाएगी। देखिए, जब भी अभी मेरा screen recorder है और जो मैं बोल रहा हूँ वो रिकॉर्ड हो रहा है। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, आप इसको यहाँ से पोज कर देंगे। चलिए यहाँ पर मैं इसको पोज कर, देखिए इसको मैंने एक बार पोज कर लिया। पोज कर लिया तो इस तरह की ये फाइल बन जाएगी, ये रिकॉर्डिंग फिनिश्ड। और ये फाइल जो है वो आपके वीडियो फोल्डर में जाके सेव हो जाएगी, आपकी गैलरी में आ जाएगी। तो अब आप ये देख लीजिए कि ये ऊपर वाली जो फाइल है अभी मैंने रिकॉर्ड की है, आप इसको सुन लीजिए। तो अब दोस्तों रह जाता है काम हमारा editing करने का। तो editing के लिए एक app है kine master, तो आप इसे प्ले स्टोर से download कर सकते हैं। यूट्यूब पर भी अवेलेबल है। आप किसी भी youtube video में सर्च करें kine master download, तो वहाँ पर वीडियो आ जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो kine master का लिंक आपको दे देगा, तो वहाँ से आप इसे download कर लीजिए। अब ये जो प्लस का निशान है वहाँ पर हम क्लिक करेंगे, सिक्सटीन इंटू नाइन ये जो फर्स्ट वाला है उसको हम लेंगे। अब ये जो सबसे ऊपर देखो मीडिया लिखा हुआ है, इस मीडिया के ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर बैकग्राउंड लिखा है, वहाँ से हम कोई भी एक बेज ले लेंगे, मतलब जिसके ऊपर पूरी वीडियो रिकॉर्डिंग की जानी है। अब ये जो काला काला है वॉलपेपर वो सबसे नीचे रहेगा, इसके ऊपर बाकी सारी लेयर वगैरह आने वाली है। तो अब लेयर में जाते हैं, लेयर में जाके मेरा जो रिकॉर्ड किया हुआ ये वाला वीडियो है ये मैं ले लेता हूँ। तो ये देखिए वीडियो आ गया। अब इस वीडियो को मैं मन चाही जगह पे मूव कर सकता हूँ, तो इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा कर देता हूँ। ये मैंने यहाँ पर इसको बड़ा करके लगा दिया।
अब दोस्तों ये मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, तो इसके ऊपर मुझे एक कवर डालना होगा मोबाइल का, जिससे ये दिखाई दे कि ये मोबाइल में बन रहा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने एक पीएनजी इमेज download कर रखी है मोबाइल की फ्रेम। आप गूगल पर सर्च करें मोबाइल फ्रेम तो आपको बहुत सारी पीएनजी मोबाइल की फ्रेम मिल जाएगी। तो आप उस फ्रेम को download कर दीजिए और download करने के बाद इस तरह से आप इस वीडियो के ऊपर लगा सकते हैं। तो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा कि यहाँ पर मोबाइल में ही वीडियो चल रहा है और इस फ्रेम को आप इस वीडियो के साथ-साथ लंबा खींच दीजिए। अब ये वीडियो किस बारे में है, आप यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख दीजिए। और मैंने एक एनिमेशन तैयार कर रखा है, वो एनिमेशन मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। वो जो एनिमेशन है मेरे वीडियो के बारे में है, Kalpesh Garg ज्ञान बांटने से बढ़ता है। तो ये मैंने ग्रीन स्क्रीन मैंने बता-, बना रखा है। इसको कैसे बनाते हैं वो मैं आपको आने वाले वीडियो में बता दूंगा। तो इसको मैं यहाँ पर छोटा करके ऊपर लगा देता हूँ ये, और इसको मैं क्लिक करके यहाँ से कॉपी करता हूँ, डुप्लीकेट। ऐसा कैसा आ गया, तो इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और डुप्लीकेट करता हूँ, और इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और डुप्लीकेट करता हूँ, और इसको मैं आगे कर लेते हैं थोड़ा सा, मतलब ये पूरा अंत तक इस तरह से आना चाहिए। अब मैं आपको प्ले करके बता देता हूँ अभी तक हमने क्या कुछ कर लिया है। अब यहाँ पर मैं टाइटल लिख देता हूँ, how to edit YouTube video, और इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं। ये डबल ए दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसको थोड़ा बोल्ड करना चाहते हैं तो बोल्ड कर सकते हैं। ये वाइट है, इसके ऊपर हम कलर चेंज कर सकते हैं क्लिक करके। तो यहाँ पे हमने इसको रख दिया है और ये जो लेटर है इसको लास्ट तक खींच लेंगे, अंत तक, तो ये लेटर अंत तक रहेंगे। अब हम इसको देख लेते हैं। अब यहाँ पर आपको यूट्यूब के बारे में वीडियो बना रहे हैं और यूट्यूब का कोई इमेज लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। आप गूगल पर जाइए और download कर लीजिए कोई भी इमेज, बहुत सारी इमेज अवेलेबल होती है, आप मनचाही इमेज download कर सकते हैं और download करके यहाँ पर आप लगा सकते हैं, क्योंकि ये जगह आपको भरनी तो पड़ेगी, खाली रहेगा। और बाकी कुछ जानकारी भी आप इसमें लिख सकते हैं। तो एक तो ये यूट्यूब के बारे में वीडियो है तो यूट्यूब का इमेज मैं यहाँ पर लगा देता हूँ।
ये इतनी जगह हमने कवर कर ली और यहाँ पर इसको मैं लास्ट तक खींच देता हूँ और इस पीएनजी वाले को भी खींच देता हूँ। और बाकी कुछ अगर आप यहाँ पे लगाना चाहते हैं, जैसे आप कहना चाहते हैं कि वीडियो को लाइक करें, तो लाइक करने वाला भी मैंने यहाँ पर बना रखा है। यूट्यूब से आप download कर सकते हैं लाइक करने वाला भी। ये देखो मैंने यहाँ पर download कर रखा है, ये रहा लाइक करने वाला। तो यहाँ पर ये हमने सेट कर दिया और ओवरऑल एनिमेशन यहाँ पर है, इसके अंदर जाके हम इसको ब्लिंक कर देंगे। तो क्या होगा, इसको हम पूरा खींच लेते हैं और जब ये चलेगा तो ये ब्लिंक करेगा इस तरह से पूरे वीडियो में। और यहाँ पर नीचे आपने मेरे वीडियो में देखा होगा कि एक और चीज़ लगी हुई है, मेरा नाम लगा हुआ है, तो ये भी मैंने पीएनजी में बना रखा है। तो इस नाम को भी हम यहाँ पे लगा देते हैं। ये देखिए Kalpesh Garg channel होस्ट ये। और एक और चीज़ मैंने बना रखी है, वो है मैंने पीएनजी में अपना जो इंस्टाग्राम आईडी है उसका एक पीएनजी मैंने तैयार कर रखा है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि ये पीएनजी कैसे तैयार किए जाते हैं। आ, ये पीएनजी मैंने यहाँ पर लगा दिया और यहाँ पर मैं लिख दूंगा D M me, D M me on. इसको भी हम कलर कर लेते हैं, ये वाला। इसको छोटा कर लेता हूँ थोड़ा सा ताकि जगह मिल जाए, बस। और इसको हम लास्ट तक खींच देते हैं। अब ये इस तरह से बन चुका है अच्छा खासा। अब ये खाली जगह ये दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर मैं एक लाइन और लिख देता हूँ। टेक्स्ट में जाएंगे, यूट्यूब से जुड़े अन्य वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। यहाँ पर मैंने वॉइस में बोलकर टाइपिंग कर दिया है और यहाँ पर ये मैं लगा देता हूँ ताकि दूसरे कोई वीडियो देखना चाहें तो भी देख सकता है। ये सारे फॉन्ट को छोटे बड़े करने के लिए ये सारे सेटिंग काम आएंगे। ये हो गया दोस्तों, ये देखिए अब इतना हो गया। अब दोस्तों कभी-कभार आपने मुझे देखा होगा कि मैं पहले बोलता हूँ और उसके बाद मेरा जो channel का इंट्रो है वो चलता है। तो आइए अब वीडियो शुरू करते हैं। जब मैं ऐसा बोलता हूँ और उसके बाद वो channel का इंट्रो आता है, तो सपोज़ यहाँ से मैं अपना वीडियो प्ले करता हूँ। सपोज़ हो गया कि मैंने यहाँ पे बोला है आइए अब वीडियो शुरू करते हैं, तो मैं इस वीडियो को यहाँ पे पोज कर देता हूँ और पोज करने के बाद मैं इसको यहाँ पे स्प्लिट कर देता हूँ, इसको भी स्प्लिट कर देता हूँ, मैं इन सबको स्प्लिट कर देता हूँ वहाँ से। ये सारी चीज़ें मुझे स्प्लिट करनी होगी।
और अब ये मैं मीडिया में जाऊंगा क्योंकि ये जो मेन हमारा जो वॉलपेपर है उसके बीच में हमें डालना है मेरा जो इंट्रो है वो। तो ये देखिए मैंने इंट्रो डाल दिया। तो अब ये क्या होता है, पहला जो मेरा आगे वाला पार्ट है वो इस तरह से चलता है और लास्ट में बोलता हूँ आइए अब वीडियो शुरू करते हैं, ये बोलता हूँ और उसके बाद देखो मेरा इंट्रो इस तरह से चलता है। और जैसे ही इंट्रो ख़त्म हो जाता है और उसके बाद वापस वीडियो शुरू हो जाता है इस तरह से। ये देखिए, तो ये बीच फ्रंट वाला पार्ट आ गया, बीच में मेरा इंट्रो आ गया और लास्ट में, अब लास्ट में जब मैं बोलता हूँ आज तक के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारतीय सेना। और उसके बाद आपने कभी मुझे देखा होगा कि आपको दो तीन वीडियो सजेशन में बताए जाते हैं, तो वो भी आप लेयर में जाके मैंने इसको बना रखा है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा, इसको बोलते हैं आउटरो, ये मैंने आउटरो बना रखा है। तो इसको मैं लास्ट में जैसे ही वीडियो ख़त्म होता है वहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ इस तरह से, और इसके बाद की जो सारी चीज़ें हैं उसको मैं कट कर देता हूँ। राइट, इसको मैं राइट से ये कट कर दिया, trim from right, trim from right, trim right, trim right, trim right, trim right, trim right, trim right. और यहाँ से हम इसको कहाँ तक है ये एंड वाला पोर्शन वहाँ तक हम देखते हैं, और फिर ये ऊपर वाला जो मेन हमारा है जो बेस है उसको हम काट देंगे। बस ये हमारा पूरा वीडियो की editing हो चुकी है। अब दोस्तों अगर आप चाहें तो इसके अंदर म्यूज़िक भी डाल सकते हैं। एक बात याद रखना, जब आप इसको बीच में से कट करते हैं तो कुछ चीज़ें हाइड हो जाती है, मतलब ये पीछे चली जाती है। तो आप इसको क्या करें, इसको आप बैक कर देवें, ये देखो बैक में चला गया। और एक और है कि आप, मैं आपको कहता हूँ कि आप सब्सक्राइब करें, तो वो सब्सक्राइब वाला भी मैं इस तरह से डालता हूँ, वो भी मैंने एक बेल आइकन बना रखा है। और ये रहा वो वाला, ये Kalpesh Garg, तो ये भी ग्रीन स्क्रीन है। यहाँ पर मैं क्रोमा की जो है वो ऑन कर दूँगा और वो इस तरह से आ जाएगा, ये देखिए। तो इसको मैं मेरी जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर मैं इसको इस तरह से सेट कर देता हूँ, तो इस तरह से वो आता है ये। तो अब दोस्तों सिंपली हमें करना क्या होता है, यहाँ से ये जो शेयर का निशान है इसके ऊपर क्लिक करें और एक्सपोर्ट वीडियो कर देवें, ये एक्सपोर्ट। तो यहाँ पर थोड़ी देर में ये एक्सपोर्ट हो जाएगा, दो चार मिनट इसको लगेंगे पूरी फाइल बनने में। चलिए तब तक वीडियो को मैं पोज कर देता हूँ।
ये देखो लगभग होने वाला है दो तीन सेकंड के अंदर। ये देखो ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ से इसको प्ले करके देख सकते हैं। अब दोस्तों आप ये देखेंगे कि ये वाला जो वीडियो है वो आपके एल्बम में या गैलरी में या जो वीडियो का आपका फोल्डर है उसके अंदर ये देखिए ये आ जाएगा। ये वीडियो है, इसको फिर से मैं प्ले कर देता हूँ। ये देखिए प्ले हो गया। तो बस सिंपली अब आपको ये वाला जो वीडियो है आप इसका यहाँ से रीनेम कर दीजिए, how to edit video. Okay, हमने ये रीनेम कर दिया। अब इसको हम डायरेक्टली यूट्यूब के ऊपर अपलोड कर देंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और अगला कौन सा वीडियो आप देखना चाहेंगे वो कमेंट कर दीजिए। शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपलोड करना सीखना चाहते होंगे, या फिर उससे पहले हो सकता है कि जैसे मैंने इंट्रो बनाया है, आउटरो बनाया है, मैंने अपने नाम का एनिमेशन बनाया है, सब्सक्राइब बेल बनाया है, शायद आप अगर वो चीज़ें सीखना चाहते हैं तो आप कमेंट करें। सबसे ज़्यादा कमेंट जो आएंगे वो मैं अगला वीडियो लेकर आऊँगा। तो आज तक के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारतीय सेना।